गिंती की पुस्तक अध्याय बीस, मुसा और हरुन का पाप और उस पाप का डंड, पहले महिने में सारी इस्राइली मंडली के लोग सिने नाम जंगल में आ गए और कादेश में रहने लगे, और वहां मरियम मर गई और वही उसको मिट्टी दी गई, वहां मंडली के लोगों के लिए पानी ना मिला, सो वे मुसा और हारुन के विरुद्ध इकरते हुए, और लोग यह कहकर मुसा से जगडने लगे, कि भला होता कि हम उस समय ही मर गए होते, जब हमारे भाई यहवा के सामने मर गए, और तुम यहवा की मंडली को इस जंगल में क्यों ले आये हो, कि हम अपने पश्वो समेत यहां मर जाए, और तुमने हम लोगों को मिस्र से क्यों निकाल कर इस बुरे स्थान में पहुँचाया है, यहां तो बीज वा अंजीर वा दाखलता वा अनार कुछ नहीं है, यहां तक की पीने को कुछ पानी भी नहीं है, तब मुसा और हारुन मंदली के सामने से मिलापवाले तंबु के द्वार पर जाकर अपने मुह के बल गिरे, और यहां का तेज उनको दिखाई दिया, तब यहां ने मुसा से कहा, उठ, लाठी को ले, और तू अपने भाई हारुन समेत मंदली को इकटा करके उनके देखते उस चक्टान से बाते कर, तब वहां अपना जल देगी, इस पकार से तू चक्टान में से उनके लिए जल निकाल कर मंदली के लोगों को और उनके पश्यों को पिला, यहां की इस आग्या के अनुसार मुसा ने उसके सामने से लाठी को ले लिया, और मुसा और हारुन ने मंदली को उस चट्टान के सामने इकटा किया, तब मुसा ने उससे कहा हे दंगा करने वालो, सुनो, क्या हमको इस चट्टान में से तुम्हारे लिए जल निकालना होगा? तब मुसा ने हाथ उठा कर लाठी चट्टान पर दो बार मारे, और उसमें से बहुत पानी फूट निकला, और मंदली के लोग अपने पशुव समेत पीने लगे, परंतु मुसा और हारुन से यहवा ने कहा, तुमने जो मुझ पर विश्वास नहीं किया, और मुझे इसरायल की दृष्टी में पवित्र नहीं ठहराया, इसलिए तुम इस मंदली को उस देश में पहुचाने न पाओगे, जिसे मैंने उन्हें दिया है, उस सोते का नाम मरिबा पड़ा, क्योंकि इसरायलियों ने यहवा से जगडा किया था, और वह उनके बीच पवित्र ठहराया गय एदोमियों का इसरायलियों को अपने पास होकर चलने से बरजना फिर मुसा ने कादेश से एदोम के राजा के पास दूद भेजे, कि तेरा भाई इसरायल यो कहता है, कि हम पर जो जो क्लेश पड़े है, वह तू जानता होता अर्थात यह कि हमारे पुर्खा मिस्र में गए थे और हम मिस्र में बहुत दिन रहे, और मिस्रियों ने हमारे पुर्खाओं के साथ और हमारे साथ भी बुरा बरताव किया, परन्तु जब हमने यहोवा की दोहाई दी, तब उसने हमारी सुनी और एक दूद को भेज कर हमें मिस्र से निकाल ले आया है So, अब हम कादेश नगर में है जो तेरे सिवाने ही पर है So, हमें अपने देश में से होकर जाने दे हम किसी खेत वा दाख कि बारी से होकर नचलेंगे और कुवों का पानी नपिएंगे सडक सडक होकर चले जाएंगे और जब तक तेरे देश से बाहर न हो जाए, तब तक न दहिने न बाय मुड़ेंगे। परंतु एदोमियों ने उनसे पास कहला भेजा कि तू मेरे देश में से होकर मत जा, नहीं तो मैं तलवार ले हुए तेरा सामना करने को निकलूंगा। इसराइलियों ने उसके पास फिर कहला भेजा कि हम सड़की सड़क चलेंगे और यदि हम और हमारे पश्यू तेरा पानी पिये तो उसका दाम देंगे, हमको और कुछ नहीं केवल पाउपाउँ चलकर निकल जाने दे। परंतु उसने कहा तू आने न पाएगा और एदोम उसने देश के भीतर से होकर जाने देने से इनकार किया, इसलिए इसराइल उसकी ओर से मुड़ गया, हारुन की मृत्यूं। तब इसराइलियों की सारी मंडली कादेश से कूच करके होर नाम पहाड के पास आ गई। और एदोम देश के सिवाने पर होर पहाड में यहवा न मुसा और हारुन से कहा, हारुन अपने लोगों में जा मिलेगा, क्योंकि तुम दोने जो मरिबा नाम सोते पर मेरा कहना छोड़ कर मुझ से बलवा किया है, इस कारण वह उस देश में जाने न पाएगा, जिसे मैंने इसराइलियों को दिया है, सो तु हारुन और उसके पु पुत्र अलियाजर को पहना, तब हारुन वही मर कर अपने लोगों में जा मिलेगा, यहवा की इस आग्या के अनुसार मुसा ने किया, और वे सारी मंडली के देखते होर पहाड पर चड़ गए, तब मुसा ने हारुन के वस्तर उतार के उसके पुत्र अलियाजर को पहनाए और हारुन वही पहाड के चोटी पर मर गया, तब मुसा और अलियाजर पहाड पर से उतर गाए, और जब इस्राइल के सारे मंडली ने देखा कि हारुन का प्रान चुट गया है, तब इस्राइल के सब घ्राने के लोग उसके लिए तीज तिन तक रोते रहे.